हमारी भारत हिंदुस्तान की पुलिस लाठी गोलियों के साथ फ़िरका परस्त ज़बान क्यों इस्तेमाल करती है? कल शाम में, कल रात में जो Jami Millia के युवकों के साथ हुआ, स्टूडेंट्स के साथ हुआ, वो एक शर्मनाक घटना है। पीसफुल प्रोटेस्टर्स को इस तरह गोली मारना, लाइब्रेरी के अंदर घुस के मारना, आ, महिला औरतों के ऊपर अटैक करना, साथ साथ लोगों को ह्यूमिलिएट करके बाहर लाना, बहुत ही एक गलत प्रथा है दिल्ली पुलिस की। ये पहली बार नहीं है कि दिल्ली पुलिस ये कर रही है, मगर गोली लाठी के साथ जब फ़िरका परस्त ज़बान इस्तेमाल होती है तो आप लोगों को क्या कहना चाहते हैं? क्या ये देश हिंदू राष्ट्र बनने जा रहा है क्या? ये पहली बार ये नहीं हो रहा है कि हमारी भारत की पुलिस एक तबके के साथ कटवा, लांडिया इस तरह के गंदे गंदे लफ्ज़ इस्तेमाल करके एक पूरे कौम को ह्यूमिलिएट करना चाहती है। हमें वो दिन याद है बयानवे तिरानवे के हमारे शहर बम्बई में जब पहली बार कम्युनलाइज फ़िरका परस्ती पुलिस में एक्सेप्ट हुआ। जस्टिस श्रीकृष्णा कमीशन ने हमारे वीडियो रिकॉर्डेड मैसेजेस को माने, जो हमने जो दिखाते थे कि जब रिलीफ मटेरियल जा रहा था बॉम्बे प्रोग्राम के बाद कोई एरियाज़ में जो muslim डोमिनेटेड हैं, तो कई पुलिसमैन इंटरसेप्ट करके गालियाँ दे के पुलिस को कहती है कि वो एरिया में आपको नहीं जाना चाहिए। तो ये सिलसिला तीस पैंतीस साल पुराना है, नया नहीं है। मगर जब देश के बड़े बड़े पदों पे बैठे हुए लोग इसी तरह की घटनाओं को प्रेरणा देते हैं और लोगों को अपने कपड़े से पहचानते हैं, तो इस तरह के पुलिस बिहेवियर को एक तरह के का श्रेय मिलता है। ये एक शर्मा शर्मनाक घटना थी। जेएनयू स्टूडेंट्स के साथ जो होता है वो भी शर्मनाक रहा है, एफटीआई के साथ जो होता है वो भी शर्मनाक रहा है, बीएचयू स्टूडेंट्स के साथ हुआ है वो भी शर्मनाक रहा है। मगर जामिया स्टूडेंट्स के साथ और अलीगढ़ muslim स्टूडेंट्स अलीगढ़ muslim यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के साथ शर्मनाक घटना के साथ साथ फ़िरका परस्त बर्ताव भी हुआ है पुलिस का, और ये भारत हिंदुस्तान को मानना पड़ेगा और यहीं पे रोकना पड़ेगा। बयानवे तिरानवे के दिसंबर जनवरी के एक तरफे एक तरफी हिंसा के बाद बम्बई ब्लास्ट भी हुआ और हमने हमारे शहर में देखा कि दिसंबर बयानवे में जिस तरह पुलिस का रवैया था, जनवरी तिरानवे में जिस तरह रवैया था और बम ब्लास्ट के बाद जिस तरह रवैया था उसमें फ़र्क था। और ये जस्टिस बी एन श्रीकृष्णा ने अपने रिपोर्ट में नोंद भी किया है। बहुत ही गंदे लफ्ज़ों में मुसलमान भाई बहनों के साथ बर्ताव करना, विभूति नारायण जी की किताब भी है जो कहती है कि उन्होंने जब रिसर्च किया पुलिस बर्ताव के बारे में, पुलिस मेंटालिटी के बारे में, तो उन्होंने देखा कि पुलिस की मानसिकता ऐसे बन चुकी है भारत में कि अगर एक पीसफुल प्रोटेस्ट अगर मिक्स्ड होता है, स्टूडेंट होता है जिसमें हर तबके के लोग हैं, तो भी वो लाठी चलाते हैं, ऐसा नहीं कि लाठी नहीं चलाते, मगर उसमें अगर मुसलमान प्रोटेस्ट होता है तो फिर फायरिंग भी होगी, जाने भी जाएंगी और एक तरफापन ज़्यादा होगा। तो इस तरह का पुलिस बिहेवियर क्यों होता है, ये हमें सवाल हमारे सिस्टम से उठाना बहुत ज़रूरी है, हुकूमत से उठाना ज़रूरी है। हमारा मानना है कि भारत के पूरे लोकशाही के सिस्टम ने Communalisation of the police, communalisation of the law and order machinery, हमारी व्यवस्था में एक फ़िरका परस्त जहन को अंदर घुसना ये बात मानी ही नहीं है और जब तक भारत हिंदुस्तान ये बात नहीं मानेगा हम इसका सुधार नहीं ला सकते। कई कई ऑफिसर जैसे हमारे जुलिओ रिबेरो साहब, सतीश शाहनी साहब, के. एफ़. रुस्तमजी जैसे लोगों ने ये बात मानी, पद्मा रोषा, पदम रोषा जी मानी, उसके बारे में लिखा, हुकूमत से ये भी कहा कि इसमें सुधार होना चाहिए। चमन लाल जैसे वरिष्ठ आई आईपीएस ऑफ़िसर ने ये बात रखी, मगर हुकूमत ने ये बात अंदरूनी तरीके से, ठीक तरीके से इस मान के इसका सुधार आज तक नहीं किया है। और जामिया और अलीगढ़ muslim यूनिवर्सिटी पे जो कल हुआ है वो उसी का नतीजा होगा। और अगर बार बार आप एक तबके को लाठी गोली के साथ साथ गाली भी बकेंगे तो ये रास्ता बहुत ख़तरनाक रास्ता है, हम इतना ही कहना चाहते हैं। साथ साथ हम ये भी कहना चाहते हैं कि आ, आज एफ टी I से लेकर बी एच यू में, Delhi यूनिवर्सिटी में, हर जगह पे छात्रों ने जामिया स्टूडेंट्स के साथ एक सहमति दिखाने के लिए, एक साथ दिखाने के लिए प्रदर्शन किए हैं। खबर ये मिल रही है कि Delhi यूनिवर्सिटी के छात्रों ने आंखों से देखा कि पुलिस ने एबीवीपी के लोगों को लाठी हाथ में दी ताकि अखिल अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के आ, लोगों लोग बाकी स्टूडेंट्स पे हमला कर सकें। ये हमारी राजधानी की बात हो रही है, Delhi की बात हो रही है। अगर राजधानी में ऐसी बात हो तो बाकी भारत हिंदुस्तान में क्या हो रहा है आप ही सोचिए। असम में क्या हो रहा है, त्रिपुरा में क्या हो रहा है, आ, बाकी राज्यों में क्या कहाँ क्या हो रहा है, जहाँ पे पुलिस हुकूमत को कहा गया है एक तरह से कि आप कुछ भी करो मगर बवाल हिंसक होना चाहिए, अमन पसंद और शांतिपूर्वक प्रदर्शन से ये सरकार घबरा रही है।